बुलुश्री प्राणराथ प्यारे की, बुलुश्री सत्गुरु महारा प्राणदहार आत्मसमंदी सुंदर साजे कल की चर्चा में हमने वैश्णव मत के चारों संप्रदायों का वर्णन सुन लिया था जिसमें से रामानुज मत का वर्णन हमने परसों की चर्चा में सुना उनके अलावा निमानुज विश्णुश्याम और माधवाचारिय के विशे में कल सुना साथ में दस नाम सन्यासियों के मत में से जिनकी साथ मान्यताएं हैं और दस नाम हैं उन दसों नामों का अर्थ हमने समझा कि तीर्थ, आश्रम, वन, आरण्य, गिरी, परवत, सागर, पुरी, भारती और सरस्वती इन सब का भिन भिन अर्थ क्या है, सन्यासि किसे कहते हैं, सन्यास किसे कहते हैं, कर्मों का बंधन क्या है, उससे मुक्त होना क्या है और साथ में हमने प्रारंब के चार मठों के विशेय में, चार मान्यताओं के विशेय में सुना अब आगे पाँचवी मन्या के जो आचारिये थे उन्होंने अपने विश्य में बताया कहते हैं पाँचवी मन्या जो कही उर्ध्वा दाको नाम जो प्रारंब के चार मत हैं वो उन सन्यासियों के द्वारा बनाई हुई है जो किसी ने किसी प्रकार से विशेश स्थान के बंधन में हैं बंधन का तात्परिय की चार मठ हो गए गोवर्धन मठ है, श्रिंगेरी मठ है, जोसी मठ है, सार्दा मठ है उन मठों के बंधन में रहके अथवा मठों में किसी एक महंत के अधीन रहकर जो अपना सन्यास का जीवन व्यतीत कर रहे थे उन्होंने प्रारम के चार मत बना है आज भी जो चार मत हैं उन चारों मत के जो संकराचार्यजी है उनके अधिन बहुत से साधू संत सन्यासी रहते हैं लेकिन कुछ सन्यासी ऐसे भी हैं जो किसी लवकिक स्थान के बंधन में नहीं बंधना चाहते थे इन्होंने कोई बाहिय मत को बाहिय लवकिक तीर्थ इत्यादी को नहीं माना बलकि कोई भी नाम ले रहे हैं तो उसका कोई न कोई गुही अर्थ होता है अध्यात्मपरक अर्थ होता है ऐसे तीन मान्यता हैं पांचवी, छठी और सात्वी मान्यता जिसमें सबसे पहले क्या रहे हैं कि पांचवी मान्यता जो कही उर्धा ताको नाम पांचवी मान्यता का नाम है उर्धा उर्धा का मतलब क्या होता है और जो मतलब उपर की और उठने वाला आपने देखा होगा सन्यासमत में जो वस्त्र भी पहने जाते हैं वह भगवा रंग का होता है भगवे वस्त्र पहनते हैं ना इसका कारण भी यह होता है कि जो भगवा रंग है अगनी से लिया हुआ है अगनी मतलब आग के रंग से क्यों? इसका कारण यह है कि जैसे आग है उसकी लपटें हमेशा उपर की तरफ उठती है एक लक्षन है और दूसरा है कि वह स्वयम जल करके दूसरे को प्रकास दे रहा होता है तो अगनी की तरह हम ज्यान के प्रकास से प्रकासित हों और हमेशा हम उपर की तरफ गमन करें उर्ध्व गमन करें इसलिए वह वेश चुना हुआ है वह रंग चुना हुआ है अब यहाँ वे सन्यासी हैं जो जिन्होंने अपने आपको कहा कि हमारा नाम उर्ध्वा है ताको मठ सुमेर है सुमेरु परवत को इन्होंने कहा कि यह हमारा मठ है तो वो मठ ऐसा नहीं समझना चाहिए कि जैसे दूसरे मठों में बहुत सारे संत सन्यासी रहते हैं और किसी के अधिन रह करके किसी महंत के अधिन रह कर गया है कि क्योंकि वहां तो कोई मठा धिस नहीं रहना है सुमेरु परवत कोई अलग से मठ तो है नहीं कि वहां कोई मठा धिस रहता है अब बताना था वो किसी ने पूछा कि आपका मठ कौन सा है तो उन्होंने केवल बोलचाल के लिए बोल दिया और अपने संप्रदाई का नाम कह रहे है कि हम हमारे संप्रदाई की उत्पत्ति का जो इस्थान है वहां काशी है काशी जिसको हम वारानसी कहते हैं और कह रहे हैं ज्ञान पद कैलास च्छेत रहे हमारे ज्ञान का जो च्छेत रहे वहां कैलास परवत है ऐसा इसलिए कह रहे है क्योंकि ये जो संप्रदाई की है इस मन्या के वो अपने गुरु शिवजी को मानते हैं और इसलिए उन्होंने शिवजी को गुरु मानने के कारण ज्ञान का छित्र बताया कैलास को और कह रहे हैं निरंजन देवता सत्थ हम निरंजन को देवता मानते हैं जो निराकार है जिसके कोई अंग प्रत्यंग अवयव नहीं है उसको देवता मानते हैं माया जो अनादी माया है उसको हम देवी मानते हैं और इश्वर आचारजमत जो इश्वर है जिसको आदी नारायन भी कहा गया है जिसको सबल ब्रह्म अथवा हिरण्य गर्भ कहा जाता है उस इश्वर को हम आचारिय मानते हैं क्योंकि इस स्रिष्टी में स्रिष्टी के प्रारम में जो भी ज्ञान फैलता है वह ज्ञान आदी नारायन के माध्यम से ही इस संचार में फैलता है इसलिए हम उसको आचारिय मानते हैं मान सरोबर तीरत है ये पाँचवी मान्यता के हिसाब से मान सरोबर को तीरत मानते है अब श्रिष्टी ने इन सभी पद्धती को सुन करके सोचा कि अब तक कि किसी भी मान्यता में इस जगत के परेकी तो कोई बात ही नहीं की जा रही है स्री लालदा जी कहते हैं सुनके आप चित विचारिया ए जग बाहर नहीं कोई इसमें से कोई भी जगत के बाहर की बात ही नहीं बता रहा है कोई बहुत उपर तक जा रहा है तो आदिनारैन की बात बता रहा है सबल ब्रह्म की बात हीरन्य गर्ब की बात इससे उपर की बात कोई करही नहीं रहा है अब छठी मन्या के विशे में बता रहे हैं कहरे छठी मन्या की विध जो बरनत अगम अगाद जो छठी मान्यता है उसको सभी लोग अगम और अगाद कहते हैं क्योंकि इसका ग्यान सबसे परेकी है दसो नाम का इष्ट है भजत बहुत विध सिदसाद कि यह जो छठी मान्यता है इसको दसो नाम की जो सन्यासी है वो किसी ने किसी रूप में किसी ने किसी अंस का पालन कर रहे होते हैं इसका कारण क्या है कि छठी मान्यता में अध्यात्म की बहुत उचे स्तर के बात बताई गई है कैसे बताई गई है वो आगे बताएंगे जैसे आत्मा है परात्म की बात कर रहे हैं किसी ने ऐसी बात नहीं कि छठी मान्यता के लोग के रहे हैं मन्या छठी कही आत्मा हमारी मान्यता का नाम आत्मा है और मठ पर आत्म मूल हम अपना मठ किसको बताते हैं जो आत्मा का मूल परात्म है उसी को हम अपना मूल बताते हैं और के रहे हैं सत संतुष्ट कही संप्रदा जोग पद परे न भूल कहरें कि जो योग का पद है पद मतलब रास्ता मार्ग हम योग के मार्ग को कदापी नहीं छोड़ सकते जिस पर चल कर व्यक्ति वास्तों में अपने वास्तविक आनंद को सत संतुष्ट मतलब सच्चे आनंद को प्राप्त कर सकता है वह योग का मार्ग हमारा है अब क्योंकि सन्यास में कोई भी व्यक्ति होगा वह योग को अवस्य ही मानेगा तो इसलिए छटी मन्या के आचारियों ने कहा कि हमारा मत तो किसी ने किसी रूप में दसो मान्यताओं का मूल है आज दुनिया में चाहे कोई भी व्यक्ति हो जो थोड़ा बहुत भी सनातन के विशय में जानता होगा चाहे किसी भी संप्रदाय को मानता होगा वह योग को अवस्य मानता ही है और जिस सिध्धानत में योग का प्रचार नहीं है यहां योग का मतलब में केवल आसन प्राणायम की बात नहीं कर रहा आगे जब योगदर्शन का विशय आएगा तो वहां हम योग को अच्छे से समझेंगे तो जिस मत में किसी ने किसी रूप में योग की प्रधानता नहीं है अथवा योग का प्रचार नहीं है ध्यान का प्रचार नहीं है तो उस मत को लोग समझते हैं कि यह तो ऐसे ही कोई आडमबर चला रहा चाहिए किसी भी मत को देख लेजिए हर विशेस मत में ध्यान के विशे में बताया ही गया है तो इसलिए कहीं न कहीं सभी लोग कह रहे हैं कि इस थटी माननेता से जुड़े हुगे हैं नाभीक छेत्र परमहंच देवता हम नाभी को छेत्र मानते हैं मुंडक उपनिशद में एक प्रसंग आता है जिसमें नाभी को बताया गया है कि पूरी शरीर में जितनी भी नाडियां है उन सभी नाडियों का केंद्र नाभी है वैसे भी देखा जाए तो आप जैसे भातिक विज्ञान के हिसाब से भी देखते हैं तो जो हमारा नाभी है वो center of gravity है जिसको हम गुरुत्वाकरशन का केंदर कहते है और आप बायोलोजी के हिसाब से देखें, बायोलोजी मतलब जो स्कुल में पढ़ाई जाते है, उस हिसाब से नहीं जो शरीर की संद्रचना है उसके हिसाब से देखें तो सभी नाडियों का जो केंदर है वह नाभी को माना गया है और उसका ध्यान करने की बात मुंडक उपनिशब में बताई गई है तो यहां उस नाभी को छेत्र मान रहे हैं और कह रहे हैं कि परमहंस अवस्था जो है वह हमारा देवता है परमहंस देवता अब हम हंस और परमहंस की बात करते हैं, यह क्या है वास्तों में, एक तरफ हम कहते हैं, कि परमहंस तो क्यवल ब्रह्मसिस्टियों को कहा जा सकता है, बीतक में भी एक प्रसंग में चोपई आती है, नदी किलकिला जो सरवच अवस्था है, वह परमहंस की अवस्था है, लोग व्यवाहर में, जो लोग साथ अवस्थाओं में से पांचवी अवस्था तक भी पहुँचे होते हैं, उनके विशय में दुनिया ये राय बना लेती है, कि ये परमहंस अवस्था में पहुँच चुके हैं, क्यों पांचमी अवस्था है उस पांचमी अवस्था को कईवल ली अवस्था अथवा विदेही अवस्था भी कहा जाता है। वो उस आनन्द में इतना डूब जाता है और जो नहीं पहुचा है उसको मालीजे बता भी दिया जा तो कोई कैसे समझेगा जैसे कोई गूगा बेखती है उसे आप गुड़ खिला दे और पूछें कैसा है कैसे बताएगा वो नहीं बता सकता ना वो चटखारे मार सकता है निकाल करके चटखारे मार सकता है और चहरे का जो एक्सप्रेशन है वो बदल सकता है या फिर हाथ से दिखा सकता है कि अच्छा लगा पर यह कौन सा स्वाद है ऐसा अगर कोई कर रहा है आप क्या समझेंगे अगर पहली बार आप में से किसी ने भी गुड़ ना खाया हो और कोई दुसरा गुंगा वेक्ती आपको बता रहा है कि ऐसा है खाओ खाओ आप क्या समझेंगे कोई भी स्वाद हो सकता है ना किसी को नमकिन में ऐसा लग सकता है किसी को मिठे में किसी को खटे में किसी को तीखा में तो बता पाना संभव नहीं है इसी तरह से यह जो वि तीन अलग-अलग भेद हैं, अलग-अलग काटेगरी हैं, समाधी की अलग-अलग अवस्थाएं हैं, कहने को हम समाधी कह देते हैं, उसमें एक तो हो गया सामानी रूप में की, ध्यान में आप लगातार लंबे समय तक बैठे, एक आगरता के साथ में, तो उसको सामानी रूप में समाधी कहते हैं, फिर उसके दो भेद और हो जाते हैं, एक है संप्रज्यात समाधी, एक है असंप्रज्यात समाधी, तो इस तरह से तीन अलग-अलग अवस्थाएं समाधी के अंदर ही होती है, अब बाहर देखने वाले को क्या पता, कि कौन कितना डूबा है इसलिए सामानी रूप में जो विदेही अवस्था तक पहुच जाता है अब प्रश्ण यह है कि विदेही अवस्था कौन सी है तो जो देह भाव से उपर उठ गया है वह विदेह है तो उस अवस्था को अमुमन सभी लोग परमहंच अवस्था कह देते हैं तो उस अवस्था में पहुचे होने के कारण इस संसार के कई महापुरुषों को लोग परमहंच की सोभा से सुशोभीत कर देते हैं परमहंच की खिताब देते हैं वास्तो में परम हंस अवस्था तो वह अवस्था है पहले हंस का समझते हैं जैसे हंस में एक स्वाभाविक गुण होता है उसके चोंच में एक इस प्रकार का किमिकल पाया जाता है इस प्रकार का रसायन पाया जाता है कि जब वो दूद में अपनी चोंच डालता है पीने के लिए मान लिजे कि उसमें पानी मिलाया हुआ है तो वह दूद और पानी को अलग-अलग कर सकता है जैसे हम दूद में कोई अलग-अलग जान सकता है उसको पहचान सकता है हम नहीं पहचान सकते ना वैसे कुछ न कुछ हमें अलग से डालना पड़ता है इसी तरह से समाधी की वह अवस्था जिसमें जीव अपनी सुद्ध रूप को देख ले और ब्रह्म की भी रूप को समझ ले माया और ब्रह्म दो गोनों को अलग-अलग करके समझे वो अवस्था हन्स अवस्था कहलाती है और जब जीव ब्रह्म में पूरी तरसे जीव का मतलब यहां साधग से है योगी से योगी जब ब्रह्म में पूरी तरसे डूब जाए जिस इस अवस्था में जाकर के रिशियों ने ये बात कही कि अहम ब्रम्हास्मी तो उस अवस्था में डूबी हुई जो अवस्था है वह अवस्था परम्हंच की अवस्था है लेकिन परम्हंच की अवस्था तब तक है जब तक डूबा हुआ है जैसे ही उस अवस्था से वापस आता है समाधी से और कुछ व्यक्त करने लगता है तो वो अवस्था भंग हो जाती है तो परमहंच एक अवस्था का नाम है जो हमेशा नहीं बना रहता पर हां एक बार पहुंच जाने के बाद तो वो परम हंच ही कहलाएगा ना और ये सोभा हंच और परम हंच की जो सोभा है वह इस्वरिय स्रिस्टी और ब्रह्म स्रिस्टी को ही प्राप्थ है क्योंकि इस संचार में कोई डूबेगा तब भी या तो नारायन तक ही तो डूबेगा ना ब्रह्म की तो किसी को पहचान ही नहीं थी इसलिए जीव स्रिष्टियों में अधिकतम यदि कोई पहुचा है तो वह विदेही अवस्था तक पहुचा है और उसी अवस्था को परमंच अवस्था कह करके वर्णित किया गया है अब यहां कह रहे हैं नाभी छेत्र परमंच देवता परमंच अवस्था की प्राप्ति को हम देवता मानते हैं और मन्सा देवी उर्ण अब यह मन्सा देवी को हम देवी मानते हैं अब यह मन्सा देवी कौन है एक रिशी हुए उनका नाम है जरुत कारू उनकी पतनी का नाम मनसा है जैसे आप हरिद्वार जाते हैं वहाँ पर मनसा देवी का एक मंदिर बना हुआ है उनके संदर्ब में एक कथा आती है कि पूरी कहानी संक्षित में मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैंने कहीं पढ़ा नहीं मैंने किसी के मुख से सुना है कि एक बार जो रिषी थे जरुतकारो रिषी वह मनसा देवी के गोदी में सिरर रह करके लेटे हुए थे, सो रहे थे और अब उन देवी ने क्या सोचा कि संध्या का समय हो रहा है संध्या का मतलब यहां साम की बात नहीं हो रही है सुबह और शाम दोनों का वह समय जब रात्री से सुरियोदय हो रहा होता है और सुरियोदय सुरियास्त की तरफ बढ़ रहा होता वो दोनों जो जोड का समय है ना उसको संध्या समय कहते हैं और दोनों समय सुबह साम यज्य अथवा ध्यान करने का विधान है तो सास्त्र कहते हैं कि ऐसे समय में सोना नहीं चाहिए सुर्योदय के समय में भी नहीं सोना चाहिए और सुरियास्त के समय में भी नहीं सोना चाहिए वो समय या तो स्वाध्याई किया जाए या ध्यान किया जाए और उसमें भी ध्यान ही किया जाए तो उसको स्रेश्ट बताया है तो रिशी अपने दीनचरिया का अच्छे से ही पालन करते थे पर उस दिन कुछ ऐसा हो गया क्योंकि किसी से भी कुछ भी गलती तो होई सकती है ना तो वो सो गये उनकी आँख लग गए अब मंचा देवी ने सोचा कि क्या किया जाए क्योंकि सास्त्र ये भी कहते हैं कि पती को किसी भी तरह की पीड़ा नहीं देनी चाहिए अब नीद से उठाने पर तो परेशानी होती है तो उन्होंने सोचा क्या किया जाए अब उठाने के उनकी सेवा धर्म का पालन करूं अथवा जो मेरा वास्तविक धर्म है कि उनको ध्यान के लिए जगा ना है तो उस धर्म का पालन करूँ तो उन्होंने ध्यान के लिए उठाने का ही निर्ने लिया और उनको उठा दिया और कहा जाता है कि वो वहाँ से रुष्ट हो करके मन्सा देवी को छोड़ करके चले गए और चूकि उन्होंने अपने धर्म का पालन किया ये नहीं देखा कि पती कि निद खराब हो रहे कि क्या हो रही है उन्होंने अपने धर्म का पालन किया इसलिए उनको देवी के रुप में लोग मानते हैं पर यहाँ वास्तों में उन मन्सा देवी का वर्णन नहीं है क्योंकि यदि देवता कोई कोई देधारी व्यक्ती होता कोई पुरूस होता तो देवी को भी उस रूप में समझा जा सकता है पर जब देवता ही कोई व्यक्ती विशेश नहीं है परम्हंस अवस्था विशेश को उन्होंने देवता माना तो यहाँ मनसा देवी का मतलब है मानसिक सक्ती से और उस मानसिक सक्ती का इस्थान हृदय विशेस में है और जब ध्यान की बात करते हैं तो ध्यान का जो मुल विशे है वो तो मनो वृत्ती ही है हम क्या कहते हैं योगस चित्त वृत्ती निरोधा तो यहां मन की जो मानसिक सक्ती है ऊस्थान उरहिदय को कहा जाता है और उपनिश्यदाधी में जो मान सिख सकती है उनका अस्थान ह doubling में बताया है इसलिए यहां अपर उन्होंने कहा मनसा देवी उर मान चेतन व्यपी आचारज और हम आचारय किसको मानते हैं? वह जो चेतन परमातमा है, जो सर्वत्र व्यापक है, उसे हम अपना आचारय मानते हैं और तरिकुटी तीरत जान तीरत किसको मानते हैं? इडा, पिंगला और सुसुमना का जो केंदर है, जहां इकठे होते हैं उस इस्थान को त्रिकुटी कहा जाता है और उस इस्थान को हम अपना तीर्थ मानते हैं वहाँ पर हम ध्यान करते हैं उस इस्थान का सरोवर छेत्र है सही और वहाँ ध्यान रूपी जो सरोवर है उसको ही हम अपना छेत्र मानते हैं इसका मतलब क्या हुआ कि जो छठी मान्यता है उन्होंने कोई लवकिक स्थान विशेश को व्यक्ति विशेश को नहीं माना उन्होंने अवस्था विशेश को ही रिश्य माना लवकिक किसी विशेश को आचार्य न मान करके जो सर्व व्यापक ब्रह्म है यहां सर्व व्यापक ब्रह्म यह मत समझना कि राजी के लिए प्रयोग किया जा रहा है आदी नाराण भी तो ब्रह्म ही है ना पर फरक क्या है उसको हम छर ब्रह्म कहते हैं तो वो इस संचार में व्यापक है उसकी सक्ति यहाँ पर व्यापक है उसके इन्होंने आचार्य माना कहते हैं छठी मन्या विधी एह बात है साथ की लेत आप परते है श्री जी कह रहे हैं कि इसमें तो वैसे ब्रह्म स्रिष्टियों की बातें बताई गई हैं आत्मा की बात परात्म की जो बात है वहाँ और कौन कर सकता है है तो ब्रह्म स्रिष्टियों की पर इन लोगोंने अपने उपर माना है और कई चीजी तो अपने सरीर पर घटा रहे है चाए त्रिकुटि है शरीर में ही आता है नाभीक शेत्रह वहाँ भी शरीर में ही आता है तो कुछ लक्षण उन्होंने शरीर पर घटाए हैं और कुछ लक्षण जो की हंस और परमहंस की है ये उन्होंने अपने उपर घटाया है जो की ब्रह्म स्रिष्टियों की बाते हैं अब सात्वी मान्यता की बात की जा रही है, कहते हैं, जम्बू दीप भरत खंड माहें, जो सात्वी मान्यता है, वह जम्बू द्वीप में भरत खंड के अंदर है, ब्रम्हा पुत्र सिखा सही, ब्रम्हा के मानसी पुत्र है, सनक, सनन्दन, सनातन, सनतकुमार, उनको सिखा कहते हैं हम, और सुत्र साखा ताही, एक रिशी हुए संख्यायन रिशी, उन संख्यायन रिशी को हम सुत्र कहते हैं, और यग्यो पवित्र में सुत्र कहयो, वैसे बाहियरूप से यग्यो पवित् ब्रम्मन पहनते हैं वैसे तो क्योंग ब्रम्मनों का नहीं होता है जनेव जो पहना जाता है छानब्बे अंगुल लंबा वह धागा होता है तीन धागे होते हैं और उसमें تीन गाठे होती है ये जो तीन धागे हैं वो कर्म, उपासना और ज्ञान के प्रतीक हैं जब भी कोई विद्यार थी चाहे लड़का हो, चाहे लड़की हो चाहे वो ब्राह्मण कुल में हो चछट्रिय कुल में हो, वैश्य में हो या फिर कोई सुद्र कुले उत्मन हो गुरुकुल में प्रवेश करते समय उसे यज्यों पवित जनेव पहनाई जाती थी क्यों? कि एक ड्रेस कोड के रूप में कि आज से मैं यज्यों पवित धारण कर रहा हूँ अब गुरुकुल परियंत जब तक मेरा ब्रह्मचारिय आश्रम है जब तक मैं विद्यार थी हूँ तब तक गुरुकुल में रहते हुए मैं कर्म के विशे में उपासना के विशे में और ज्यान के विशे में सिखूंगा यहां कर्म उपासना और ज्यान मतलब वेदों से है वेदों को पढ़ूंगा और साथ ही साथ उसमें तीन गाठे होती है वे तीन गाठे माता, पिता और आचार्य की प्रती मेरा जीवन भर क्या कर्तव रहने वाला है मात्री रिण, पित्रे रिण और रिशी रिण का वो प्रतीक है और जो 96 अंगूल है 32 प्रकार की विभिन्न विद्याएं और 64 प्रकार की कलाएं होती है उन कलाओं को उन विद्याओं को सिखने के लिए मैं मेरे ब्रह्मचारी आश्रम तक लगा रहूंगा यह प्रतिज्यां है याद दिलाने के लिए इसी तरह से सिखा भी ऐसी ही है शिखा का मतलब चोटी है ना तो सिखा और जो यज्योपवित है दोनो ज्यान ग्रहन करने के लिए है उपनिशत कहते हैं सिखा ज्यान मै यस्य उपवितम चतन मैयम सिखा और यज्योपवित दोनो ज्यान के लिए है अब यहां कह रहे हैं ब्रह्म्ह पुत्र सिखा सही सुत्र साखाता ही हम अच्छा यज्यों पवित्र में सुत्र कहयो यज्यों पवित्र को भी सुत्र कहा जाता है बाहियरूप से और कह रहे हैं बरने सत मठ चार प्रकार के मठों का वर्णन किया गया है वे चार मठ तो हम पहले ही सुन चुके हैं पस्चिम दिशा में सारदा मठ है पूर्व में गोवर्धन मठ है उत्तर दिशा में जोशी मठ है और दक्षिन दिशा में स्रिंगिरी मठ है ये चार मठ हमने कल भी सुना कि संकराचारे जी ने इन चार मठों के स्थापना क्यों कि किस तरह से पूर्व के सन्यासी को पस्चिम के मठ में पस्चिम के सन्यासी को पूर्व के मठ में इसी तरह से उत्तर के दक्षिण में दक्षिन्द के उत्तर में ऐसा विधान किया उन्होंने ताकि एक दूसरे के स्थान का कोई भी वहाँकी परमपरा हो या वहाँकी परस्थितिय उसको जाना जा सके, सीखा जा सके इसी लिए उन्होंने चार मठों के स्थापना की इसी तरह से कह रहे हैं चार मठ के चार ब्रह्मचारी चारों मठ में जो ब्रह्मचारी हैं उनको चार नामों से जाना जाता है उन चारों नामों का अर्थ अलग-अलग होता है कहते हैं आनन्द, स्वरूप, चेतन और प्रकास ये ब्रह्मचर्य के चार अलग अलग नाम बताए पहला है आनन्द आनन्द किसको बोलते हैं कि जो ब्रह्मचर्य का पालन करे और उस पालन से वह सास्वत आनन्द की कामना करे सास्वत आनन्द किसमे है تمातमस्थम अनुपश्यंती धिरा तेसाम सुखम सास्वतम न एत्रेशाम ब्रह्मचरीय शब्द का आर्थ क्या होता है इसको यदि अलग-अलग करते हैं विग्रह करते हैं तो ब्रह्म और चरिय दो शब्द है ब्रह्म में चलना ब्रह्मचरिय अलग-अलग स्तर के होते हैं सारेरीक ब्रह्मचरिय है बाउधिक ब्रह्मचरिय है और आत्मीक ब्रह्मचरिय भी है सारेरीक ब्रह्मचरिय में अपने शरीर को सैयम नियम में रखना और अपने सभी इंद्रियों को वश्में करना उसको सारेरीक ब्रह्मचरिय कहा जाता है इसी तरह से जो मानसिक ब्रह्मचरिय है वेद को भी ब्रह्मचरिय कहा जाता है वेद का तात्परिय ज्यान उपनिशद के बारा महावाक्य में एक महावाक्य है प्रज्यानम ब्रह्म ब्रह्म्ह शुद्ध ज्यान स्वरूप है तो ज्यान को धारण करना वह भी ब्रह्मचरिय है वेद में चलना, वेद को पढ़ना, सीखना तो वो मानसिक ब्रह्मचरिय है और आत्मिक ब्रह्मचरिय का मतलब आत्मिक द्रिष्टी से ध्यान में उस ब्रह्म का ध्यान करना उस ब्रह्म में लीन हो जाना वो आत्मिक ब्रह्मचरिय है तो जो ब्रह्मचरिय का पालन करते हुए अपने सास्वत आनंद की कामना करता है उसको कहा जाता है आनंद उसके बाद आता है स्वरूप जो ब्रह्मचर्य का पालन करने से अपने आत्म स्वरूप में स्थित होना चाहता है उसे स्वरूप कहा जाएगा और जो ब्रह्मचर्य का पालन करते करते ब्रह्म के भाव में अथवा ब्रह्म ही भाव में डूब कर इस जड़ सरीर के मुह से उपर उठ जाता है उसे चैतन्य कहा जाता है और जो ब्रह्मचर्य के पालन से सास्वत ज्यान का प्रकास पाने का प्रयास कर रहा है उसे प्रकास कहा जाता है तो आनंद सरूप चेतन और प्रकास ये चार प्रकार के ब्रह्मचारी हैं और कह रहे हैं हंस परम हंस बोध कुटीचर, सब्त मठ मन्या जास और कह रहे हैं कि ये तो ब्रह्मचर्य के चार नाम बताए हैं इसी तरह सन्यासियों की भी सन्यासियों का चार अलग-अलग आध्यात्मिक इस तरह बताया जा रहा है हंस, परमहंस, भोध और कुटीचर वैसे ये थोड़ा क्रम अलग-अलग है वैसे देखा जाए नीचे से उपर के क्रम में तो सबसे पहले आता है कुटीचर कुटीचर किसको बोलते हैं सायद आप लोगोंने सुना होगा नहीं सुना होगा तो अपने घर से थोड़ी दूरी पर कुटी बना कर रहने लग जाता है ये सन्यास धारण करने से पहले की अवस्था है तो कुटी बना करके रहने लगता है वहीं पर अध्यय नित्यादी करते हैं और साधना में लगे रहते हैं फिर जब कोई अवस्था आजाएगी सन्यास ले लेंगे पर जो अभी घर त्याग नहीं किया है क्योंकि सन्यासी तो घर पूरी तर से छोड़ देता ना गाउसे भी अलग होना पड़ता है जब व्यक्ति सन्यास धारण कर लेता है उस समय सिखा को भी छोड़ना पड़ता है जो चोटी होती है ना सन्यासी लोग चोटी नहीं रखते हैं ये तो ब्रह्मचरी आश्रम में ग्रिहस्ती भी रखते हैं पर सन्यासी चोटी नहीं रखते हैं तो अभी सिखा का भी त्याग नहीं किया है सुत्र का भी त्याग नहीं किया है और अपने घर के पास में ही कुटी बना करके रहते हैं हाँ वस्त्र भगवा पहनना शुरू किया है हाथ में कमंडल है दंड है केवल सिखा और सुत्र भी है तो ऐसे जो साधू है वहाँ पहली अवस्था उनको कहा जाता है कुटी चर फिर दूसरे हैं बहुदक जिसको बोध कहा है बहुदक किसे कहते हैं वे भीक्ष्या मांग करके अपना गुजारा करते हैं और उन्हें साथ घरों से भीक्ष्या मांगने की अनुमती होती है कितने? साथ घर से यदि मान लीजिये कि कोई बहुदक अवस्था में है और बस्ती में वो रह नहीं सकता जंगल के आसपास घर बना करके रहना होता है कुटी बना करके साथ घरों में गए किसी कारण से पहले घर में विक्षा नहीं मिली, दूसरे नहीं मिली साथ में से किसी ने किसी में मिल गई तो गुजारा हो गया लेकिन ये दि किसी दिन क्योंकि हमें तो नहीं पता होता ना मान लिजे कि हमारे घर में कोई इस तरह का साधू आता है किसी कारण से हमने उसको नहीं दिया और ये भी हो सकता है कि हमारा घर सात्मा हो तो वो आठवे गर से भिक्षा नहीं मागेगा उस दिन वो भुखा रहे जाएगा पर भिक्षा नहीं मागेगा उस अवस्था के जो साधू होते हैं वईरागी विरक्त होते हैं उनको बहुदक कहा जाता है और जो अपनी विशय वासनाव का त्याग करके अपने आत्म स्वरुप में स्थित होते हैं उनको हंच कहा जाता है और जो त्रिगुणातीत अवस्था में पहुँच कर अपनी परात्म को देख लेते हैं अथो अपनी परात्म की अवस्था को प्राप करते हैं उन्हें परम्हंच कहा जाता है तो ब्रह्मचरिय के चार अवस्था हो गई इसी तरह से सन्यास की चार आध्यात्मिक स्तर हो गई तो ये साथ मठ है केरे सब्त मठ मन्याजास साथ मठों की ये मान्यता है इस तरह से केरे साथो मठ के सन्यासी बोले सबे विचार उपदेश बोध दिख्षया कहे अपनी सो देखो तौल निरधार इस तरह से सातो मठों के आचारियों ने स्रीजी को अपने विशाय में बताया कि अपनी अपनी जो पधती थी वो सुनाई और सारी पधती सुनने के बाद स्रीजी ने क्या कहा कि एक छठी मान्यता के अतिरिक्त और किसी ने भी अखंड अथवा संसार से परे की बात नहीं की है और छठी मन्यात में से भी केवल आत्मा और परात्म शब्द को निकाल दिया जाए तो उसके अलावा सभी इस जगत की ही है अथवा नारायन तक की ही बात की है इसलिए अब इन सातों मन्यताओं दसनाम सन्याशियों से भी आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं छे दर्शन के आचारियों की दसनाम सन्याशियों भी पीछे हट गए अपनी मन्यता बता कर अब अगला जो प्रकरण है इस प्रकरण में छे दर्शन के विशे में बताया है दर्शन किसको कहते हैं कहते हैं द्रिश्यते अनेन इती दर्शनम जिसके द्वारा देखा जाए उसे दर्शन कहते हैं यहां देखने का तात पर यह अनुभव करने से भी है, केवल आखों से देखना नहीं हम, बोलचाल की भासा में, जैसे मानिजे माता एक खाना बनाती हैं, और खाना बनाते समय, डाल में, सबजी में नमक कम ज्यादा हो, और चखने के लिए किसी और को देना हो, तो हम क्या बो देखने का तात पर यह जानने से, लेकिन किसको जानना, किसको समझना, जो पदार्थ है, पदार्थ के वास्तविक स्वरूप को समझना दर्शन का विशय है, अब पदार्थ कौन सा, तो पदार्थ की व्याख्या विभिन्य दर्शन में प्रसंग के अनुशार भिन्य भिन जल, अगने, वायू और आकास कुछ लोग आत्म तत्व की बात करते हैं तो वहाँ आत्म तत्व अलग हो गया परमात्म तत्व की भी बात करते हैं वहाँ परमात्म तत्व अलग हो गया कुछ लोग योग तत्व कहते हैं वहां योग तत्व का मतलब वहां तत्व की परिभाशा अलग हो गई अच्छा जिनोंने केमिस्ट्री पढ़ी होगे उनको पुछा जाए तत्व कितने होते हैं वो बोलेंगे कि तत्व तो 118 होते हैं अब कहां 5 तत्व कहां 118 तत्व फिर उनको पुछेंगे वो 118 तत्व कौन कौन से, फिर वो अगर पड़ा होगा तो बताएंगे हाइड्रोजन है, हेलियम है, लिथियम है, अब ये जितने भी गैस है से, हम तो बोलेंगे ये तो वाई तत्व में आ जाता है तो तत्व की परिभाषा प्रसंग के हिसाब से भिन भिन है, अब यहाँ दर्शन में हर दर्शन का जो मूल प्रतिपाध्य विशय है, वो भिन भिन है उन प्रतिपाध्य विशयों के आधार पर इस दर्शन का तत्व क्या है वह हम जान सकते हैं जैसे उदाहरण के लिए हमने योग दर्शन पढ़ा तो योग दर्शन में किसके विशय में बताया जाएगा योग के विशय में अब योग में क्या-क्या तत्व है वो हमें पढ़ के पता चलेगा सांख्य दर्शन हम देखेंगे वहाँ पर अलग विशय होगा तो उसके तत्व अलग होगे इस तरह से भिन्न भिन्न दर्शनों में भिन्न भिन्न तत्वों की बात की गई है अब प्रसंग चल रहा है छे दर्शन के आचारियों का सभी आचारिय अपने अपने दर्शन को प्राचिन अथवा पुराना साबित करने पर लगे हुए हैं वास्तविक्ता ये है कि कोई भी ज्ञान केवल पुराना हो जाने मात्र से सही नहीं होता है सत्य को जानने का अलग-अलग मापदंड है उसको जानने के अलग-अलग तरीके हैं केवल पुराना कह देने मात्र से वह सिद्ध नहीं हो जाता है अब वैसे देखा जाए तो इस संचार में जितने मत मतांतर पद्धतियां है या जो भी आचार सहीता अथवा आचार पद्धती है वो तो बहुत नई है और देखा जाए तो जो राक्षयसों की पद्धती है आप देखेंगे त्रेता युग में भी राक्षयसों का वर्णन मिलता है, सत्य युग में भी मिलता है, द्वापर युग में मिलता है. अब उनका जो सिध्धान थे, हिंसा वाला, केवल पुराना हो जाने मात्र से उसको सही थोड़ी मान लेंगे हम. केवल पुराना हो जाना, किसी के सत्य होने का परिचायक नहीं होता है. तो पहले तो सभी आचारी अपने अपने मत को पुराना साबित करने पर तुले हुए हैं, कि यदि हम सब से पुराने साबित होंगे, तो बता पाएंगे कि अच्छा हम ही वो सनातन हैं जिसकी बात हो रही है, लेकिन वास्तविक्ता इससे कुछ अलग है. जैसा कि हम सुरू से ही सुनते आ रहे हैं, कि महाभारत काल के बाद जैसे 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 ज्यान का लोप होता गया, वैसे वैसे ही ज्यानियों की संख्या कम होती गई. पहले गुरुकुल में जाकर के लोग चारों वेद पढ़ते थे, वो भी अंग और उपांग के साथ में, अंग में जैसे छे दर्शन हो गए, और जैसे उपांग है, शिक्षा, कल्प, छंद, निरुक्द, ज्योति, स्व्याकरणित्याद, ये सभी पढ़ लेती थे, और हर एक वेक्ति ये पढ़ा होता था, और धीरे-धीरे, कुछ जो स्वार्थी ज्यानी थे, उन्होंने लोगों को अज्यानी बनाने पर जोर दिया, ताकि हमारा स्वार्थ सिध हो सके, तो चारों वेदों से होते होते, वेदों का अध्याइन रुक गया, फिर लोग उपनिशद तक पहुँचे, फिर कुछ समय के बाद में कालांतर में उपनिशद पढ़ाया जाना भी बंद हो गया, फिर दीरे दीरे पुराणों की रचना होने लगी, इसी तरह से दर्शन में भी सभी लोग छे दर्शन को पढ़े होते थे, अब प्रशन यह होता है कि आप में से, कई बार लोगों का प्रशन होता है, वैसे तो सुन्दर्शात में तो सबकी रूची होती ने यह दर्शन के तरह, सुन्दर्शात को लगता है हमें वाणी मिल गए है, हमें और चीज़ों की क्या जरूरत, यह तो स्वपनिक बुद्धी का ज्यान है, इनमें भला क्या ही लिखा है, वास्तविक्ता यह नहीं है, वाणी कहते हैं जिन जानों सास्त्रों में नहीं है, सास्त्रों में सब कुछ, सास्त्रों में है, हमारी रूची नहीं है, सो अलग है, तो किसी की थोड़ी सी रूची होती है, तो वो पूछते हैं, कि हमें कौन सा दर्शन पढ़ना चाहिए, कौन सा दर्शन सबसे अच्छा है, अब इसका उतर कैसे दिया जाए, तो मैं उनको बोलता हूँ कि जैसे आपको कोई बीमारी है या बीमारी नव भी हो और आपको पुछा जाए कि कौन सा डॉक्टर सबसे अच्छा है मेडिकल का कौन सा विभाग सबसे अच्छा है आप क्या बोलेंगे वो तो आपकी बीमारी पर निर्भर करता है ना अब किसी को तो त्वचा से संबंदित परेशानी होगी, तो वह जाएगा त्वचा रोग विशे सज्जें के पास, Skin Specialist होते हैं जिसको हम Dermatologist बोलते हैं, दाद की परेशानी होगी तो Dentist के पास जाएगा, हृदे से संबंदित परेशानी होगी तो Cardiologist के पास जाएगा, ओप्रेशन कराना होगा तो किसी ने किसी सर्जन के पास जाएगा, सामान्य दवाई चाहिए होगी तो General Physician के पास जाएगा, इसी तरह से सरीर के अलग-अलग अंग के आधार पर उन अंगों के Doctors की महिमा होती है, महत्व होता है, इसी तरह से, और यदि किसी ने पूरे सरीर को पढ़ लिया है, अथवा कोई ऐसा डॉक्टर बन जाए, माननेजे, वैसे तो बहुत ही मुश्किल काम होता होगा, कि एक ही डॉक्टर है, जो नाक कान गला रोग विशेशन जे भी है, जो हृदय रोग विशेशज्य भी है, सरजन भी है, डेंटिस्ट भी है, मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा है, यदि हो भी तब भी बहुत मुश्किल है, पर जो सब को जान लेगा तो वो समझेगा ना, कि सब का अपना-पना महत्व है, इसी तरसे छे दर्शन भी कुछ ऐसे ही है, सब एक दूसरे के पूरक है, सब मिलकर के कोई विशेश पूरा होता है, महराजा चत्रसाल जी ने एक प्रसंग में बहुत अच्छा समझाया है, वो कहते हैं, खट दर्शन, छट अंधन को हाथी, जो छे दर्शन है न, ये छे अंधों के हाथी के समान है, किस तरह से, कहते हैं, एक गाओं में हाथी आया, सब लोग उसको देखने के लिए जाने लगे हला मचाते हुए, तो उसी गाओं में एक घर में कुछ अंधे भाई रहा करते थे, तो उन्हों ने कहा, मुझे भी हाथी देखने जाना है, हमें भी हाथी देखने जाना है, माता जी को कह रहा है कि माता जी हमें हाथी देखने जाना है, तो माता जी ने कहा, जाओ, वे जो लड़के थे, वो भी उस आवाज को सुनते हुए हो, चले गए जहां भीड जा रही थी अब किसी से पूछा कि हाथी कहा है बता दो तो ले गए हाथी के पास अब सब लोग छू रहे हैं हाथी को अंदे हाथी को कैसे देखेंगे छू करके अब सब लोग अलग-अलग अंगों को छू रहे है कोई सूड को पकड रहा है कोई पूँच पकड रहा है कोई पैरों को ऐसे करके लपेटने की कोशिस कर रहा है कोई उसके पीट पर हाथ फिरा रहा है कोई कान की तरफ हाथ लगा रहा है तो अब उन भाईयों में से एक भाई ऐसा था जो देख पाता था सब लोग वहाँ से घर चले गए माता ने पुछा हाथी कैसा था अब जिसने सून पक्ड़ा वो केता है कि माँ हाथी तो एक मोटे लठ की तरह था फेर जिसने पूठ पकड़ी वो केता हाथी रस्सी की तरह था और हात फेरी, वो कहता है कि हाथी तो दिवार की तरह था, खुरदराशा, जिसने कान पकड़ी वो कहता है कि जिससे हम गहुँ वगरा साफ करते हैं, ना, क्या बोलते हैं यहां पर? चाज बोलते हैं, गुजरात में सूपड़ा बोला जाता है उसको, तो उस चाज की तरह था अब जिस जो देख पाता है वो क्या कह रहा है कि मा ये सब लोग अलग-अलग अंगों की बात कर रहे हैं जो छाज जैसा है वो कान है उसका अब माता कल्पना करेगी ने कि अच्छा कान इसके बड़े-बड़े से हैं जो लठ जैसा है वो सून है जो बड़े खंबे जैसा है वो पैर है दिवाल जैसी है वो पीठ है रसी जैसी पूँच है इस तरह से अलग-अलग अंगों का वणन किस ने किया जो देख पाता है इसी तरह से श्रिष्टी के बनने के जैसे हाथी के अलग-अलग अंग हो गए इसी तरह से इस श्रिष्टी को बनने के कारणों की व्याख्या में छे दर्सन लिखे गए छे कारण है कारणों की व्याख्या में छे दर्शन लिखे गए अब उन छे दर्शनों का विशे अलग-अलग हो गया जैसे छे कारण कौन-कौन से मुख्यरुप से तीन कारण होते हैं एक होता है निमित कारण एक होता है उपादान कारण और एक होता है सामान्य कारण इसको थोड़ा समझते हैं थोड़ा दर्शन को वैसे किसी को थोड़ी बोरियत सी हो रहे है पर मुझे इस विशे में बहुत आनन दाता है तो निमित कारण उपादान कारण और साधरन कारण है अब मैं आपको समझाता है एक एक चीज उपादान कारण जैसे आटा लगता है पानी उसके बाद चकला, बेलन, चूलहा सिलिंडर तवा, चिम्टा ये जितने भी पदार्थ लग रहे हैं थोड़ा वो तेल भी लगा लेते हैं चलो तो ये जितने भी वस्तुएं लग रहे हैं इनको कहा जाता है उपादान कारण ठीक है? उसके बाद जो बना रहा है माताएं बनाती हैं ज्यादा तर वैसे तो भाई भी बना लेते हैं हमारे हैं तो भाई भी बनाते हैं तो जो बना रहा है वो है निमित कारण ठीक है और इसके अलावा अब बनाने वाला भी है सारे सामान भी है पर कुछ-कुछ चीजे उसमें और भी चाहिए जिसके बिना काम नहीं चलता है तो उसको कहते हैं सामान्य कारण वो कारण कौन-कौन से है जैसे आपके पास सामान भी रखा हुआ है समय भी है लेकिन बनाने का तरीका ही नहीं पता ज्यान ज्यान नहीं है तब भी आप नहीं बना सकते अच्छा सामान भी है समय भी है ज्यान भी है पर नहीं करना है मूड नहीं है पुरुशार्थ यदि पुरुशार्थ नहीं है ये तब भी आप नहीं बना सकत तो ये जो कुछ कारण है, चाहे वो समझ है, चाहे पुरुशार्थ है और समय है ये सामान्य कारण में आते हैं, तो मुझरूप से तीन कारण हो गए, सामान्य कारण, निमित कारण और उपादान कारण और इन ही की व्याख्या में छे दर्शन हैं, जिसमें तीन दर्शनों के अंदर सामान्य कारणों की व्याख्या है, और फिर एक में निमित कारण है और एक में उपादान कारण, चार में सामान्य कारण है. अब जब हम दर्शन पढ़ने लगते हैं यदि आपको सच में पढ़ना है और आपको ये समझना है कि ये जो छे अलग-अलग अंग बता है सूढ क्या है, पूँच क्या है वो समझना है तो आपको मिमान्सा दर्शन से सुरुवात करनी चाहिए मिमान्सा का अर्श क्या होता है जानने की इच्छा, जिग्यासा क्योंकि किसी भी चीज को हम जानते कभें जब इच्छा होती है मिमान्सा दर्शन का प्रतिपाद्य विश्य है कि हमें धर्म को जानने की इच्छा करनी चाहिए अथा तो धर्म जिग्यासा तो वहां से शुरुवात करके जानने के लिए आप निकले और उसके बाद अंतिम जो लक्ष है वो कौन है हमारा अंतिम लक्ष कौन है ब्रह्म है ना तो ब्रह्म को बताया गया है वेदांत दर्शन में मिमांचा दर्शन से शुरु करके बाकी अन्य चार दर्शनों से होते हुए हम पहुचते हैं वेदांत दर्शन में पहले आता है मिमांचा दर्शन फिर आता है वैसे सीख फिर न्याय योग फिर सांख्य फिर वेदांत इस तरह से छे दर्शनों की ये व्याक्या है अलग-अल अलग अलग बातें हैं लेकिन कुछ-कुछ बातें सभी में समान रूप से हैं जैसे कुछ लोग मिमान सा दर्शन को नास्तिक दर्शन भी बता देते हैं वैसे मैं बताओं दर्शन दो प्रकार के हैं नास्तिक और आस्तिक पर ये छे के छे दर्शन आस्तिक दर्शन है नास्त बयुद्ध, जैन और चार्वाक का नास्तिक किसको बोलते हैं? जो वेदों को नहीं मानते जो आत्मा और परमात्मा की अनादिता को स्विकार नहीं करते ऐसे सिध्धांद को नास्तिक सिध्दांद कहा जाता है तो ये 6 दर्षन में ऐसा नहीं है कुछ लोग इसलिए कहते हैं मिमान्चा दर्शन को नास्तिक क्योंकि मिमान्चा दर्शन में परमात्मा के विशे में कोई बात नहीं है पर वास्तविक्ता ये नहीं है वास्तविक्ता ये है कि मिमान्चा दर्शन का प्रतिपाद्य विशय परमात्मा है ही नहीं उसका प्रतिपाद्य विशय तो है धर्म अथा तो धर्म जिग्यां सा धर्म को जानने की इच्छा करनी चाहिए धर्म क्या है ये सारी बात उसमें बताई है जो मिमान सा दर्शन वेदों का उदाहरण दे रहा है उसको हम नास्तिक नहीं कह सकते कोई भी दर्शन जिसमें वेदों का उदाहरण है उसको हम नास्तिक कह ही नहीं सकते अब मान लिजे कि आप किसी आर्ट की टीचर के पास चले गए जो ड्रॉइंग करते हैं बहुत अच्छे से और हो सकता है उसमें इन्होंने PSD भी कर रखी हो अब आर्ट में केवल ड्रॉइंग करना ही नहीं होता न उसमें कला के संदर में बहुत सारी किताबें हैं ग्रंथ है अब वो सब उनको याद है आप उनके पास जा करके कोई medical line का प्रस्ण पूछ रहे हैं जो उनको नहीं आ रहा है और आपने कह दिया कि अरे ये तो अज्यानी है ये तो ऐसे ही बात होगे क्योंकि ये उनका विशय नहीं है मिमानचा दर्शन का विशय ब्रह्म है ही नहीं मिमानचा दर्शन का विशय है धर्म धर्म किसे कहते हैं ठीक है तो इसलिए उसमें ब्रह्म की व्याख्या नहीं है पर वेद का उदाहरण होने से इस दर्शन को हम आस्तिक दर्शन ही मानेंगे तो इस तरह से ये छे दर्शन है अब जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि छट दर्शन छट अंधन को हाथी छे दर्शन अंधों के हाथी की तरह है हाथी के अलग-अलग अंगों कोई विशे में कौन बता सकता है जिसकी आखें हो हमारे पास आखें कौन सी है राजी ने हमें तार्तम वाणी के रुप में वो आखें दी है जो हमें ये बताती है कि धर्शन की वास्तविक्ता क्या है सुन्दर साथ के पास तो अभी बहुत अच्छा मौका है आपने सायद मुझे नहीं लगता कि कभी सत्यानजली को सीरियस ले करके पढ़ा है आप कभी सत्यानजली खोल करके देखिए ब्रह्मान रहस्य खोल करके देख लीजिए वहाँ पर दर्शनों की बहुत सारी बाते हैं सत्यानजली और ब्रह्मान रहस्य में विशेश रूप से सांख्य दर्शन और वैसेशिक दर्शन की बहुत सारी बाते आपको मिलेगी आप निजानन्द योग और ध्यान की पुश्पान जली खोल करके देखे वहाँ योग दर्शन की बहुत सारी बातें मिलेंगे तो दर्शन का हमारे पास प्रकास है और ये हम क्यों कैसे कर पा रहे हैं क्योंकि राज जी ने हमें वाणी में सब कुछ दे रखा है ये सब तो कहीं न कहीं ताला है ना तार्तम ग्यान रूपी चाबी देकर के राज जी ने हमें भेजा है जिससे हम दुनिया को बता सकते हैं कि दर्शन में क्या लिखा हुआ है आज जिनके पास तार्तम ज्यान नहीं भी है वह भी केवल सब्द ज्यान के आधार पर और जो कुछ व्यवाहरिक ज्यान प्रचली थे उसके आधार पर ही दर्शन की ऐसे व्याख्या करते हैं कि करोडों में उनकी अनुयाई हैं आपने सायद आचारिय प्रसांत जी का नाम सुना होगा आप यूट्यूब में जाकर के सर्च कीजिए या फिर वेबसाइट उनकी देखिए उनके एक करोड से ज्यादा तो उनके सब्सक्राइबर हैं यूट्यूब में थिक है वो वेदान्थ की अधिकतर व्याख्या करते हैं छे दर्शन में से एक वेदान्त दर्शन की वो बात करते हैं इसका मतलब यह नहीं कि वेदान दर्शन के अलावा और कुछ उनको नहीं आता है। मुल में वेदान थे, उसके आधार के रूप में वो उपनिशदों के भी चरचा करते हैं, गीता की भी चरचा करते हैं, लेकिन तार्तम घ्यान तो नहीं है ना, फिर भी उनके एक करोड से ज्यादा लोग यूट्यूब में जुड़े हुए हैं, ठीके, अस्सी करोड से ज्या बता ही जा रहा होगा और हमारे पास राजी ने तार्तम ग्यान की रुप में वो बात बताई है वो चाबी वो रहसे खोली है कि यदि हमारे पास भी जैसी टीम उनके पास है जैसे लोग उनके पास जुड़े हुए हैं इस तरह से हम भी परिष्ट्रम करें तो हम दुनिया को क क्या दे सकते हैं। प्राणायाम तथा आयरवेद के बल पर उनका प्रचार इतना है कि आज मुझे लगता है कि दुनिया के जो सबसे अमीर लोग हैं उनमें इनका नाम आता होगा अमीर लोगों में से सबसे प्रभावसाली लोगों में इनका नाम आता है पूरी दुनिया में हर एक व्यक्ति जि कोई व्यक्ति इनको जानता है और हमें राज्जी ने निजानन्द योग के रूप में सब कुछ दे रखा है पर हमारे पास वो प्रस्तुति करण नहीं है हमारे पास वो तरीका नहीं है हमारे पास वो संसाधन नहीं है इसलिए हम पिछड़े हुए है वास्तों में होना यह चाहिए था कि यह दि हमने भी उनके जैसा काम किया होता उनके जैसा परिष्ट्रम किया होता तो आज हम दुनिया को बता रहे होते कि वास्तों में योग ये कहता है, वास्तों में वेदान्त दर्शन ये कहते हैं और वेदान्त दर्शन ही नहीं, हम तो हमारे पास तो वेदों का रहस्य भी है, हम स्वसम वेद की बात करते हैं, कि हमारे पास वाणी की रूप में स्वसम वेद है, जो चारों वेदों के रहस्य को खोलता है तो हमारे पास सब कुछ है पर केवल त्याग का अभाव है बलिदान का अभाव है आज राजी की महर से हमारे पास भी लगबग सौ से अधीक साहित के हैं यूट्यूब में भी हजार से अधीक वीडियो तो पड़े हुए हैं पर कहीं न कहीं संसाधनों का अभाव है जिस कारण हम दूसरे मतों की तरह प्रगती नहीं कर पा रहे हैं मैं उनकी गलती नहीं बता रहा हूँ जितना वो कर रहे हैं अपने जगह पर सत प्रतिसत सही हैं पर हमारे पास जब और ज्यादा ज्यान है हमारा तो करतब भी और बढ़ जाता है ना हमारा तो उनसे अध यह करना चाहिए यह सोचने का विशय है अब क्योंकि छे दर्शनों का विशय है कल हम एक एक दर्शन के विशय में कि अलग-अलग जो दर्शन है उन दर्शनों में क्या-क्या बात बताई है मैंने कहा श्रिष्टी के छे अलग-अलग कारण है उन कारणों के विशे में हम सुनेंगे योग के विशे में भी अच्छे से हम जानेंगे यम, नियम, आसन, प्राणाया, अंप्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधी किसो बलते हैं हम तो मंदिर में चले जाते हैं या फिर अपने-अपने कमरे में आख बंद करके 15 मिनिट भी बैठे तो हम कहते हैं कि हम ध्यान कर रहे हैं जबकि वो तो एक तरह से वो वैसे कुछ भी नहीं है प्रयास एक हमारा आसन सिद्धी करने का प्रयास है जो कि योग के आठ अंगों में से आसन तो तीसरा है हमें यम का पता नहीं है नियम का पता नहीं है तो धारणा ध्यान समाधी तक अभी हमने जाना ही नहीं और बिना जाने बिना जानकारी कि हम कितना भी परिश्रम कर लें हमारा जो परिश्रम में वो वैसा ही होगा जैसे मालेजे कि आख में पट्टी बांद दी जाए और एक कटा भर करके छोटे-छोटे पत्थर दिया जाए और आपको थोड़ी दर गुमाया जाए और बोल दिया जाए कि आपके पास में एक आम का पेड़ है तो आप एक ही बार में भी गिरा सकते तो लोग परिश्रम कर रहे हैं सुन्दर साथ भी परिश्रम कर रहे हैं पर तार्तम ज्यान रुपी जो द्रिश्टी है उस द्रिश्टी से हम जान सकते हैं तो कल हम उन छे दर्शनों के विशे में भी सुनेंगे और यदि समय रहेगा तो फिर हम अपनी पद्धती निजानन स्वन प्रदाय की पद्धती के विशे में भी सुनेंगे अभी समय पुरा होता है चोपई दोराली जी एह विध खट दर्शन भए तिन के कहूं प्रमान खट आचारज हैं सही नाम सुनो तिह ज्यान नाम सुनो तिह ज्यान बोलश्री प्राणनाथ बोलश्री सद्गुरु महाराथ प्रणाम सुनर सद्गुरु